वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके सामने फिर से एक और इम्पॉर्टेंट सेशन के साथ हाजिर हूँ और इस सेशन के दौरान हम IMPORTANT NATIONAL HIGHWAYS देखने वाले हैं इंडिया के। यहाँ पे टॉपिक को शुरू करने से पहले कुछ बेसिक चीज़ें जानते हैं। पहली चीज़ आपको पता होगी जो हमारे पास National highways है, ये हमारे पास किस में आता है? ये हमारा लैंड ट्रांसपोर्ट में आता है। और अगर आपको देखा देखना है इंडिया का टोटल लैंड ट्रांसपोर्ट कितना आता है, वो आता है sixty three lakh thirty one thousand seven hundred and ninety one kilometre का टोटल लैंड ट्रांसपोर्ट आता है। और ये वर्ल्ड में सेकंड नंबर पे आता है, ये भी आपको पता ही होगी। नाउ ये जो हमारे पास लैंड ट्रांसपोर्ट है, इसमें हमारे पास क्या आता है, एक तो National highways मेनली आते हैं और हमारे पास स्टेट हाईवेज आते हैं और हमारे पास क्या आता है, अदर रोड्स, जिसमें हमारे पास विलेज रोड्स वगैरह वगैरह आते हैं। यहाँ पे अगर आपको पूछा जाएगा कि National highways कितने किलोमीटर के है, वो है one lakh forty four thousand nine hundred and fifty five kilometre के वो टोटल लेंथ में है, इतना आपको याद रखना है। दूसरा, अगर आपको बोला जाएगा कि स्टेट हाईवेज वो कितने हैं, वो है हमारे पास one lakh sixty seven thousand zero seventy nine kilometres के वो हमारे पास हैं, इतनी लेंथ है इनकी। और अगर आपको बोला जाएगा कि अदर, जिसमें हमारे पास डिस्ट्रिक्ट रोड्स आते हैं, विलेज रोड्स वगैरह वगैरह, वो चीज़ें आती है, वो हमारे पास sixty lakh nineteen thousand seven hundred and fifty seven kilometre के है, ये आपको याद रखना है। नाउ यहाँ पे हम बात करने वाले हैं सिर्फ आज National highways की। जो यहाँ पे National highways है ना, इनको कौन सी है अथॉरिटी मेंटेन और ऑर्गेनाइज करती है, वो है National Highway Authority of India, ये आपको सबको पता है। और अगर आपको बोला जाएगा कि इसको एस्टेब्लिश कब किया गया है, वो है 1995 में, ये भी आपको याद रखना है। और यही अथॉरिटी है responsible for the development, maintenance and management of these national highways, इतना आपको याद रखना है। अब यहाँ पे जो हमारे पास National highways है ना, इनके बारे में कुछ बेसिक चीजें याद रखिए। पहली चीज, अगर आपको बोला जाएगा ना कि लेंथ वाइज सबसे ज्यादा National highways कहाँ पे है, कहाँ पे largest number of national highways है, वो आपको नंबर वाइज भी मिलेगा और लेंथ वाइज भी कहाँ पे मिलेगा, महाराष्ट्र में, ये याद रखना, महाराष्ट्र में मिलेगा। और कितने हैं वो यहाँ पे नंबर में 102 है। और दूसरा अगर आपको बोला जाएगा कि लेंथ वाइज कितने हैं, वो है हमारे 18,459 किलोमीटर्स के, ये आप याद रखोगे। दूसरे नंबर पे हमारे पास यूपी आता है। यूपी में कितने हैं, वन जीरो नहीं सॉरी 88 नंबर आते हैं National highways के। और उसमें अगर आपको बोला जाएगा ना टोटल लेंथ कितनी है, वो है twelve lakh 270 किलोमीटर्स के, ये भी आपको याद रखना है। और तीसरे नंबर पे हमारा आता है राजस्थान, ये भी आप याद रखोगे कितने हैं यहाँ पे, 52 नंबर है इनका। और अगर लेंथ पूछी जाएगी वो है 10,706 किलोमीटर्स के, ये आपको याद रखना है। ये तीन काफी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। इसके बाद इनको फॉलो कौन करता है, आंध्र प्रदेश, फिर करता है कर्नाटका, और फिर गुजरात, और फिर इसके बाद आता है बिहार। बिहार में सबसे कम है 55 और अगर लेंथ पूछी जाएगी वो है 5969 किलोमीटर के, ये भी आपको याद रखना है। काफी इंपॉर्टेंट थे हमारे लिए, that's why इनको मैंने पूरा बताया। अब हम आते हैं अपने National highways पे। देखिए, स्टार्ट करने से पहले आपको यहाँ पे दो चीज़ें दिख रही होगी, एक तरफ से National highway की डिटेलिंग और दूसरी तरफ से उसी National highway का आपको मैप दिख रहा होगा। इसका इतना ही मोटिव है कि आपको जो National highway आप पढ़ रहे हो ना, देख रहे हो ना, आपको वो इजीली विजुअलाइज हो जाए कि ये कहाँ से लेके कहाँ तक जा रहा है। दूसरी चीज़, यहाँ पे हम तीन ही चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। एक तो National highway की लेंथ, दूसरा जो हमारे पास National highway कहाँ से लेके कहाँ तक है, और तीसरा ये किस किस स्टेट से होके गुजरता है। काफी इंपॉर्टेंट तीन चीजें हैं और यही हमारे एग्जाम में पूछी जाती है। बाकी बकवास और टाइम वेस्ट हम यहाँ पे नहीं करने वाले हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अपने National highway 1 की ओर। उससे पहले एक बात रिक्वेस्ट है मेरी तरफ से, आप वीडियो को लाइक करिए ताकि ये बाकियों तक भी पहुंचे। क्यों? यूट्यूब का यही प्रोसीजर है, आप लाइक नहीं करोगे तो ये बाकियों तक नहीं पहुंचेगा। तो हमें भी खुश करने के लिए आप लाइक तो कर सकते हो, इतना तो हो सकता है आपसे। तो देखिए, अगर आप देखोगे ना National highway 1 को, National highway 1 सिंपली दो ही स्टेट्स में गुजरता है, एक तो आपके जम्मू एंड कश्मीर यूटी में और दूसरा आपके लद्दाख यूटी में, और इन्हीं दो को आपस में ये कनेक्ट करवाता है। अगर प्लेसेस बोला जाएगा यानी एंड पॉइंट्स बोला जाएगा, वो इसका एक साइड से उरी है जो आपके कश्मीर के साइड से आता है, और दूसरा आपका लेह आता है और ये आपके लद्दाख साइड से आता है। ये किसकी बात हो रही है? ये National highway 1 की बात हो रही है। और अगर आपको बोला जाएगा ना लेंथ इसकी कितनी है, वो है हमारे पास 534 किलोमीटर्स, दो ही यूटीज में ये गुजरता है। I hope इतना आपको कंप्लीट हुआ। हम देखते हैं दूसरा National highway. देखिए, बात करते हैं National highway 2 की। काफी IMPORTANT NATIONAL HIGHWAY है ये, हमारे आसाम से लेके कहां तक है। यहां पे आपको कौन सी स्टेट दिख रही है? मिजोरम की स्टेट दिख रही होगी। आसाम से लेके ये मिजोरम को आपस में कनेक्ट करवाता है। अगर आप देखोगे ना, इसके बीच में कुछ स्टेट्स आते हैं। यहां पे देखिए, एक तो नागालैंड आती है, मणिपुर आती है और यहां पे आपकी मिजोरम आती है।
इन्हीं चार स्टेट्स से होकर ये गुजरता है। एक तरफ से इसका ध्रुवग्रह हमारे पास एंड पॉइंट है और दूसरी तरफ से इसका तोईपांग इसका दूसरा ये है, मतलब एंड पॉइंट है। और इसका नाम क्या है? एन एच टू। इतना याद रखना, आसाम से लेके किधर तक? मिजोरम तक है ये। और लेंथ पूछी जाए तो वो है हमारे पास 1325 किलोमीटर्स की इसकी लेंथ है। बाकी चीजें यहां पे लिखी हैं, पढ़िए अगर आपके पास टाइम है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट नहीं है, जितना मैं बोल रहा हूं वही इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट National highway देखिए, अब एन एच थ्री की ओर खुद विजुअलाइज करिए, कहां से लेके, लेह से लेके कहां तक जा रहा है, ये जा रहा है अमृतसर के अटारी तक। और अटारी आपको पता ही ना, ये इंडिया पाक का बॉर्डर आता है, उस बॉर्डर तक ये जाता है। नाउ यहां पे लेह किसके साथ? लद्दाख के साथ। और अमृतसर हमारे क्या किसके साथ? पंजाब के साथ। तो ये लद्दाख से लेके पंजाब तक जाता है, इतना आपको समझ आ गया। अब बीच में होके किसके साथ गुजरता है, किस में गुजरता है, यहां पे देखिए हिमाचल प्रदेश आपको दिख रहा होगा। यहां पे तीन स्टेट्स के को होके, एक यूनियन टेरिटरी जिसमें लद्दाख आती है, दूसरा हिमाचल प्रदेश और तीसरा पंजाब तक ये जाता है ये National highway. और अगर आपको बोला जाएगा कि लेंथ कितनी है, वो है 556 किलोमीटर्स की इसकी लेंथ है। और यहां पे आपको स्टेट्स भी दिख रहा होगा जिसमें हमारे पास लद्दाख यूटी है, ये भी आप याद रखोगे, काफी इंपॉर्टेंट है लेह से लेके अटारी तक। चलिए मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट पर। देखिए ये है हमारा एन एच फोर। और अगर पूछा जाएगा कि कहां से कहां तक है, ये अंडमान और निकोबार में ही आपको मिलेगा। और इसको किस नाम से भी जाना जाता है, अंडमान ट्रंक रोड के से, से भी इसको जाना जाता है। यहाँ पे देखिए ये पोर्ट ब्लेयर से लेके, पोर्ट ब्लेयर से लेके चिड़िया आइलैंड तक है, ये भी आपको याद रखना है। और अगर आपको बोला जाएगा ना कि इसकी लेंथ कितनी है, वो है 333 किलोमीटर्स की इसकी लेंथ है, यहाँ पे हमने लिख के रखा है। बाकी चीज़ अगर आप देखोगे कि किस किस के साथ, ये बस एक ही इसी में है, अंडमान और निकोबार में आइलैंड्स में ही ये आता है, इसके अलावा ये किसी के साथ इसको कनेक्ट नहीं करवाता है, इतना भी आपको दिमाग में रखना है। चलिए मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट पे। देखिए आप करते हैं बात National highway 5 की। I hope अभी तक आप लोगों ने लाइक किया होगा। ये जो National highway 5 है ना, ये पंजाब को हिमाचल प्रदेश के साथ कनेक्ट करवाता है। और अगर प्लेसेस बोला जाएगा फिरोजपुर, और यहां से आपको इसका शिपकिला पास मिलेगा। शिपकिला पास ये भी आपको पता होगी ये किसके बॉर्डर पे आता है, ये इंडो चाइना बॉर्डर के प-, पास आता है। कौन? शिपकिला पास, ये भी आपको पता होनी चाहिए। बोला जाएगा कि किस किस स्टेट से होके गुजरता है, पंजाब, चंडीगढ़, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश से ये गुजरता है। लेंथ पूछी जाएगी तो वो इसकी 660 किलोमीटर्स की इसकी लेंथ है। I hope इतनी चीजें आपने याद रखी होगी। हम मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट पे।
देखिए अब एन एच सिक्स की ओर अगर पूछा जाएगा ना कि कहाँ से कहाँ तक है, एन एच सिक्स हमारे मेघालय से लेके कहाँ तक है, जो हमारे पास मिजोरम आता है वहाँ तक आपको ये मिलेगा। यहाँ पे देखिए ये जो आपको ये दिख रहा है ना ये पार्ट, ये इसके साथ इसका कोई भी टच नहीं है, ये आपका त्रिपुरा आता है, इसको आपको लीव करना है। अब ये किस किस में आता है, यहाँ पे देखिए ये क्या है आपका, ये है आपका मेघालय। क्या है, मेघालय, ये आप याद रखोगे। दूसरा अगर आप यहाँ से, यहाँ से ये, ये वाला पार्ट देखोगे, यहाँ से, यहाँ से जो ये यहाँ से जा रहा है ऊपर की ओर, ये है आसाम का पार्ट। किसका, आसाम का पार्ट। और ये जो आपको आप ये, ये नीचे वाला दिख रहा है ना, ये आपको किसका दिख रहा है, इजवाल। कौन, मिजोरम, ये आपको पता ही होगी, मिजोरम की कैपिटल इजवाल है। अब यहाँ पे किन को, एक तो जोरबाट को किसके पास, ज़ोखावथर के साथ ये क्या करवाता है, कनेक्ट करवाता है। I hope इतना आपने याद रखा। और इसकी लेंथ कितनी है, वो है 667। कहां कहां से गुजरता है, मेघालय, आसाम और मिजोरम से ये गुज-, गुजरता है। I hope ये चीजें आपने याद रखी। चलिए मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट। अब ग-, करते हैं बात किसकी, एन एच सेवन की। एन एच सेवन अगर आप देखोगे ना, ये आपको किधर से किधर तक ले-, लेके मिलेगा, ये आपको पंजाब से लेके कहाँ तक जाएगा, ये आपको माना तक। माना कहाँ पे मिलता है आपको, उत्तराखंड में, ये आप याद रखोगे। और यहाँ पे आपका इसका क्या है, वो है फजील का, इसका एंड पॉइंट है, ये आप याद रखोगे। फजील का से लेके माना तक, माना आता है उत्तराखंड का, और जो हमारे पास फजील का आता है पंजाब का, ये भी आप याद रखोगे। और अगर आपको बोला जाएगा ना कि बीच में किस किस स्टेट से ये गुजरता है, पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड, इन चार जो हमारे पास ये चार स्टेट्स आई, इन्हीं चार स्टेट्स के से ये होके गुजरता है। कौन, जो हमारे पास एन एच सेवन आता है। और अगर लेंथ पूछी जाएगी वो है 845 किलोमीटर की इसकी लेंथ है, जो आपको रिसेंटली स्टॉक असिस्टेंट के पेपर में पूछा गया था कि इनमें से कौन सा N H five, N H six, N H seven और एन एच एट, इनमें से कौन सा सबसे बड़ा है, उसका यही आंसर था, वो था एन एच सेवन। चलिए मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट पे। देखिए अब N H eight, N H eight अगर आप देखोगे ना, ये आपको करीमगंज से लेके सबरूम तक है। मीन इसमें कौन कौन सी है, ऊपर आप देखोगे आसाम मिलेगा आपको, और नीचे अगर आप देखोगे ये कौन सी स्टेट है आपके पास, ये है त्रिपुरा। अभी हमने इसको देखा था ऊपर एक, अ, इसमें एन एच, National highway में। यहाँ पे देखिए ये जो आपकी स्टेट है ना, ये आपकी त्रिपुरा है, इसमें ये घुसता है। और यहाँ पे, यहाँ पे अगर आप देखोगे ना, ये वाली, ये वाली कौन है, ये आपकी मिजोरम है, इसके साथ इसका कोई भी टच नहीं है। इसलिए ये याद रखना, ये आसाम और त्रिपुरा से होके क्या गुजरता है, कौन, जो हमारे पास एन एच एट है। अगर लेंथ पूछी जाएगी वो है 371 किलोमीटर्स की इसकी लेंथ है। काफी इंपॉर्टेंट है। हम मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट।
अब देखते हैं एन एच नाइन को, काफी इंपॉर्टेंट है। एन एच नाइन हमारे पास मिलोद से लेके पिथौरागढ़ तक है और मिलोद कहाँ पे है आपके? पंजाब में। और जो हमारे पास पिथौरागढ़ है ये कहाँ पे है? ये है उत्तराखंड में। यानी जो इसका वेस्ट एंड है वो है मिलोद पंजाब का और ईस्टर्न एंड इसका पिथौरागढ़ है। यहाँ पे देखो अच्छी तरह से डिपिक्टेड है, दैट्स वाई मैंने इन स्क्रीनशॉट्स को यहाँ पे रखा है, काफी इंपॉर्टेंट है। और अगर आपको बोला जाएगा ना कि ये किस किस स्टेट से होके गुजरता है, यहाँ पे देखिए पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश और फिर उत्तराखंड में ये जाके मिलता है। अब यहाँ पे अब देखिए और एक चीज अगर पूछा जाएगा कि लेंथ क्या है इसकी, वो है 811 किलोमीटर्स की इसकी लेंथ है। आई होप ये भी आपने दिमाग में रखा होगा। तो हम आते हैं नेक्स्ट एनएच पे। देखिए अब करते हैं बात एन एच टेन की। अगर देखा जाएगा ना ये किसको, सिक्किम को किसके साथ कनेक्ट करता है? वेस्ट बंगाल के साथ। यहाँ पे देखिए वेस्ट बंगाल के साथ ये इसको कनेक्ट करता है। I hope ये आपने देख लिया। दूसरी चीज अगर आपको बोला जाएगा ना एंड पॉइंट्स क्या है, यहां से आपको गैंगटॉक मिलेगा और यहां से फूलबरी मिलेगा। या आप ये भी याद रख सकते हो सिलीगुड़ी वेस्ट बंगाल तक है ये, इतना आप याद रखोगे। अब यहां पे और एक चीज है वो है लेंथ, वो इसकी कितनी है? वो है 174 किलोमीटर्स। आई होप ये चीजें आपने याद रखी। चलिए मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट पे। अब देखिए N H thirteen, N H thirteen अगर आपको बोला जाएगा ना कि किसको किसके साथ करता है कनेक्ट, ये जो हमारे पास ताइवांग को किसके साथ, वाकरू के साथ करता है कनेक्ट। लेकिन ये दोनों प्लेसेस कहाँ पे है? ये अरुणाचल प्रदेश के ही अंदर आते हैं। यहाँ पे ये सारा आपको अरुणाचल प्रदेश ही दिख रहा होगा। ये सारा अगर आप यहाँ से जाओगे ये आपको सारा का सारा अरुणाचल प्रदेश ही दिखेगा। और अगर आपको बोला जाएगा ना कि लेंथ कितनी है इसकी, इसकी है 1559 किलोमीटर्स की इसकी लेंथ है, ये भी आपको याद रखना है। तो चलिए मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट। अब देखिए एन एच सिक्सटीन सीधे आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे ये कोस्टल लाइन आपको सारी दिख रही होगी। इधर से ही होके होके ये कोलकाता से लेके कहाँ जाता है, चेन्नई तक। चेन्नई कहाँ पे है? हमारे तमिलनाडु में। और कोलकाता हमारा कहाँ पे है? ये हमारे वेस्ट बंगाल में है, सबको पता है। तो आप क्या बोल सकते हो, ये वेस्ट बंगाल से होके, उड़ीसा से होके, आंध्र प्रदेश से होके तमिलनाडु पहुंचता है। नाउ अगर पूछा जाएगा कि इसकी लेंथ कितनी है, वो है 1711 किलोमीटर्स की इसकी लेंथ है। किसकी? इस National highway की, National highway 16 की। आई होप ये भी आपने याद रखा होगा। चलिए मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट पे। अब बात करते हैं इंडिया के सबसे बड़े National highway की। नॉर्थ टू साउथ को ये कनेक्ट करता है। सीधे इसी रूट को आपको पकड़ना है श्रीनगर से, आप फिर सीधे पहुंच जाओगे कन्याकुमारी। यानी कन्याकुमारी आपको तमिलनाडु में मिलेगा और श्रीनगर आपको जम्मू एंड कश्मीर में मिलेगा। यहाँ पे देखिए ये ताज है और ये इसकी टेल है, वहां तक आप पहुंच सकते हो। नाउ अगर आपको यहाँ पे बोला जाएगा कि इसकी लेंथ कितनी है, इसकी लेंथ कितनी है, वो है 4112 किलोमीटर्स की इसकी लेंथ है। गुजरता किस किस स्टेट से है आपको दिख रहा होगा यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर, फिर हिमाचल प्रदेश, फिर पंजाब, फिर अगर आप देखोगे फिर हरियाणा, फिर उत्तर प्रदेश, फिर मध्य प्रदेश, फिर महाराष्ट्र, फिर तेलंगाना, फिर आंध्र प्रदेश, फिर कर्नाटका और फिर तमिलनाडु। टोटल ये कितनी आती है याद रखिए, one two three four five six seven eight nine ten eleven, eleven states ये टोटल आती है जिनसे हमारा एन एच फोर्टी फोर गुजरता है। बस इतना आपको यहाँ पे याद रखना है। हम मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट। चलिए अब करते हैं बात एन एच फोर्टी एट की। अगर बोला जाएगा कि कहां से कहां तक है, दिल्ली से लेके ये चेन्नई तक जाता है, तमिलनाडु तक जाता है। यहां पे अगर बोला जाएगा ना कि किस किस स्टेट से होके गुजरता है, यहां पे देखिए ये जाएगा आपके दिल्ली, फिर जाएगा हरियाणा, फिर जाएगा राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका और फिर पहुंच जाएगा कहां पे, तमिलनाडु पे। ये स्टेट्स आपको याद रखनी है। दूसरी चीज, अगर नॉर्थ एंड दिल्ली ये आपको हर जगह मिलेगा और साउथ एंड इसका चेन्नई मिल जाएगा। और अगर आपको बोला जाएगा कि इसकी लेंथ कितनी है, वो है 2807 किलोमीटर की इसकी लेंथ है। किसकी? एन एच फोर्टी एट की। I hope ये भी आपने याद रखा। तो चलिए मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट पे। अब देखते हैं एन एच ट्वेंटी सेवन को। अगर पूछा जाएगा कि कहां से कहां तक है, ये आपको गुजरात से लेके, गुजरात के पोर्ट बंदर से लेके कहां तक जाएगा, सिलचर आसाम तक। इतना आपको याद रखना है। अब किस किस स्टेट से होके गुजरता है, पहले गुजरात में, यहां से देखिए गुजरात में, फिर जाएगा राजस्थान में, फिर मध्य प्रदेश में, फिर जाएगा यूपी उत्तर प्रदेश में, फिर बिहार, फिर वेस्ट बंगाल और फिर आसाम में, यहां तक पहुंचेगा। टोटल लेंथ अगर पूछी जाएगी तो वो भी आपको याद रखनी है 3507। और ये क्या है, ये है second largest highway of India. पहला कौन है, वो है एन एच फोर्टी फोर, अभी हमने डिस्कस किया था। चलिए मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट। अब करते हैं बात एन एच नाइनटीन की। एन एच नाइनटीन आगरा को कोलकाता के साथ कनेक्ट कराता है। यहाँ पे हमारे पास आगरा यूपी में आता है और कोलकाता सबको पता है वेस्ट बंगाल में आता है, यानी यूपी को ये वेस्ट बंगाल के साथ कनेक्ट करवाता है। और बीच में कौन कौन सी स्टेट आती है, वो बिहार और झारखंड हमारे पास इसके बीच में आती है। और अगर लेंथ पूछी जाएगी ना, वो इसकी थर्टीन टू थ्री है, याद रखना इतने किलोमीटर की इसकी लेंथ है, यानी एन एच नाइनटीन इतने किलोमीटर का है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट हमारे पास। नेक्स्ट हमारे पास आता है एन एच थर्टी। याद रखना एन एच थर्टी जो हमारे पास है ना, ये आपके उत्तराखंड यानी जो आपका सितारगंज आता है ना, उधर से लेके ये आपको विजयवाड़ा तक आता है। इतना याद रखना। विजयवाड़ा आपका कहां पे है, विजयवाड़ा आपका आंध्र प्रदेश में है, ये आप याद रखोगे।
यानी ये उत्तराखंड से लेके आंध्र प्रदेश तक है। और लेंथ अगर पूछी जाएगी ना, वो है 1984 की इसकी लेंथ है। बीच में किस किस स्टेट को काटता है? यूपी को, मध्य प्रदेश को, छत्तीसगढ़ को और तेलंगाना को। याद रखना टोटल छह स्टेट्स के थ्रू ये जाता है। कौन? एन एच थर्टी की बात चल रही है। I hope आपने ये भी याद रखा। तो चलिए मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट पे। देखिए अब करते हैं बात एन एच थर्टी फोर की। अगर पूछा जाएगा कि कहां से कहां तक है, गंगोत्री धाम से लेके कहां तक, लंक, जो हमारे पास लखनंदोन आता है ना, वहां तक है ये। ये हमारे पास मध्य प्रदेश में आता है और गंगोत्री धाम आपका उत्तराखंड में आता है। बीच में कौन सी हमारे पास स्टेट आती है, वो आपकी यूपी आती है। याद रखना मध्य प्रदेश, यूपी और उत्तराखंड से हमारा एन एच थर्टी फोर जाता है। लेंथ पूछी जाएगी वो है हमारे पास fourteen twenty six, fourteen twenty six sorry. यहाँ पे ये चीज़ें आप याद रखोगे। मैप इसलिए लाया है ताकि आपको एक एक चीज़ विजुअलाइज हुई, इसका आप फायदा उठाओगे। बाकी अगर अभी तक लाइक नहीं किया है ना, कर दीजिए। अब अब तो इतनी इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ, काफ़ी मेहनत लगती है। चलिए मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट। अब करते हैं बात किसकी, एन एच फिफ्टी टू की। कहाँ से कहाँ तक है ये? संगरूर से लेके आपको अंकोला तक मिलेगी, संगरूर से लेके अंकोला तक आपको मिलेगी। और यहाँ पे पंजाब और कर्नाटका को ये आपस में कनेक्ट कराता है। और अगर आपको बोला जाएगा ना कि बीच बीच में आपको कौन सी स्टेट मिलेगी, देखिए यहाँ पे पंजाब है और बीच में आपको हरियाणा मिलेगी, फिर राजस्थान, फिर मध्य प्रदेश, फिर महाराष्ट्र और फिर कर्नाटका आपको मिलेगा। यहाँ कितनी स्टेट्स आ रही है? One two three four five six, six states आपको टोटल मिली है, आपको ये याद रखना है। और अगर आपको बोला जाएगा ना कि टोटल लेंथ कितनी है इसकी, वो है टू थ्री वन सेवन इसकी टोटल लेंथ है। I hope ये भी आपने याद रखा। तो चलिए देखते हैं आगे। देखिए अब करते हैं बात एन एच फिफ्टी थ्री की। कहां से कहां तक है? हज़ीरा कहां तक? पारादीप पोर्ट तक है ये। और हज़ीरा कहां पे आता है? गुजरात में आता है। और ये जो हमारे पास पारादीप पोर्ट आता है ये हमारे पास उड़ीसा में आता है। I hope ये दो चीजें आपकी क्लियर है। ये किस किस स्टेट से होके गुजरता है वो भी याद रखिए। पहले तो गुजरात आपने याद रखा, बीच में महाराष्ट्र आता है, फिर छत्तीसगढ़ आता है और फिर ही उड़ीसा आता है। इन चार स्टेट से होकर ये गुजरता है एन एच फिफ्टी थ्री। लेंथ कितनी है वो देखिए, वो है वन सेवन नाइन फाइव किलोमीटर की इसकी लेंथ है। I hope ये चीजें भी आपने याद रखी हैं। चलिए देखते हैं अगला वाला। चलिए अब देखते हैं हमारे एन एच सिक्सटी सिक्स को। ये हमारे पास पनवेल से लेके कहां तक है? कैप कैमोरीन तक, यानी कैप कैमोरीन हमारे पास तमिलनाडु में आता है, ये भी आप याद रखोगे। और जो पनवेल आता है वो आपका महाराष्ट्र में आता है। दोनों चीजें आपने याद रखी, महाराष्ट्र को किसके साथ? तमिलनाडु के साथ कनेक्ट करता है। बीच में कौन कौन सी स्टेट आती है? इसमें गोवा आती है, कर्नाटका, केरला और तमिलनाडु आती है, ये भी आपको याद रखनी है।
अगर बोला जाएगा कि टोटल लेंथ कितनी है, वो है six hundred and sixteen hundred and forty kilometres की। ये वाली लेंथ आप याद नहीं रखना, ये अपडेटेड लेंथ है। I hope इतना आपको अच्छा लगा होगा। यही थे हमारे कुछ National highways और इंपॉर्टेंट बनते हैं हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। I hope आपको सेशन अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब करिए और इसको शेयर करिए। बाकी टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं कल दूसरे सेशन के साथ। अल्लाह हाफिज़।